दोस्तों आप सभीका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है दोस्तों आज किस वीडियो में हम कंपयर करेंगे Micromax के N1B स्मार्टपॉन को Gionic Max Pro से अब दोस्तों Gionic Max Pro स्मार्टपॉन है यह इंडिया के अंदर लॉंच हो चुका और इसके प्राजी रखी गई है जो specs है वो काफी दंदार देखने को मिल जाती है दोस्तो आज की वीडियों हम इन दोनों smart phone को compare करेंगे और देखेंगे कि न दोनों smart phone से कौन से smart phone हो ज्यादा बहतर और कौन से smart phone हो purchase कर सकते हैं तो सबसे पहले बात के लिए डिस्प्लै की Gioni की Max Pro को स्मार्टफोन के बारे में तो हथा इन वंडी को डिस्पे जाते हैं अब दिस्पै भी पीचलिव यहाइच की सब आपकू को स्चन célould की व जाती है यहाप भी आपको Auckland लगबको दोनों में सेमल जाता है अब बात के लेते हैं प्रोसेसर के तो जियोणी के मैक्स प्रोई स्मार्टफोन में आपको स्प्रेड रिक्टरम का SC9863A वाला प्रोसेसर देखना को मिल जाता है जो कि एक अक्टा कोर का प्रोसेसर है और यहां पर आपको मैक्जिम क्लॉग स्पीड 1.6 GHz की देखना को मिल जाते है और दोस्तों यह जो प्रोसेसर है 28NM की फैब्रीकेशन प्रोसेसर से बना हुआ है अब प्रोसेसर की बात लेते हैं Micromax की इन 1B स्मार्टफोन यहां पर आपको मीडिया टेक का Helio का G35 बला प्रोसेसर देखना को मिल जाता है जो कि एक उक्टापोर का प्रोसेसर है और यहां पर आपको मेडिया टेक है की देखने को मिल जाते हैं आप दोस्तों यह ज्यादा बहतर स्पीड और काफी कम आपको हीटिंग देखने को मिलने बाले लेकिन दोस्तों कर बात करें जोनिक मैक्स प्रोसेसर में तो यहां तो आपको स्पीड थीक हम कंसीडर कर लेए थे कि दोस्तों आउक्टा का प्रोसेसर आपको ठीक ठीक देखने को मिल जाएगी डे टूडे लाइफ यहां पर आपको हीटिंग इसू है वह काफी ज्यादा 28NM तो यहां पर जो हीटिंग इसू आपको काफी ज्यादा मिलने वाला है अब बात के लेते हैं के तो जियोनी के मैक्स प्रोसेसर मार्टफोन में आपको डूल रियर केमरे के सपोर्ट देखने को मिल जाता है जो कि 13 मेगा पिक्सल प्रस दो मेगा पिक्सल के रियर के साथ आता है प्रस 3 मेगा पिक्सल कैमरा को सिल्फी के लिए देखने को मिल जा एक बात करते हैं यहां पर चार्पर बिल्ख के वहां पर मिल जाते हैं अब बात के लिते हैं बैटरी की तो Gioni के Max Pro स्मार्टफून में आपको 6000 में से एक काफी बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है जबकि Micro Max के in 1b में आपको 5000 में से एक बड़ी बैटरी साथ में आपको Type-C का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है तो दोस्तो आज का वीडियो यहीं तक था हूं उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद जरूरा है तो अगर आपको वीडियो पसंद आए दोस्तो आप मारे वीडियो को लाइक जरूरा है तो अगर आप मारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर बले थैंक। थैंक। पर लच्छिंग